हाँ तो बस मैं ऐसे ही स्क्रॉल कर रहा था Netflix के ऊपर कि भाई कोई नया शो आया है, कोई नई मूवी आई है तो उसको देख लूं। तो मेरे सामने आती है थ्री बॉडी प्रॉब्लम करके एक सीरीज। सबसे पहले मैंने इस सीरीज को जब देखना शुरू किया तो बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं आया, मतलब पहला ही एपिसोड मैंने नहीं देखा। थोड़ी देर बाद मैंने उसको बंद कर दिया। फिर मैंने सोचा यार एक बार इस सीरीज की कहानी तो जान लें कि क्या है, तो इसको मैंने यूट्यूब के ऊपर जिसका ट्रेलर है उसको देखा और मुझे वहां पर भी इतना इंटरेस्टिंग नहीं लगा था वो ट्रेलर, तो मैंने वहीं बंद कर दिया। फिर उसके बाद मतलब मैं ट्रेलर देखने के बाद फिर से सोचा यार एक बार और देखने की कोशिश करते हैं। फिर मैंने थोड़ी देर देखने के बाद इतना इंटरेस्ट फिर भी नहीं आया, मैंने फिर इसको सीरीज को देखना बंद किया। फिर मेरे एक दोस्त ने मुझे सजेस्ट किया कि यार अजय तूने थ्री थ्री बॉडी प्रॉब्लम करके देखी है? मैंने कहा यार नहीं देखी। तो उसने कहा एक बार देख यार, बहुत अच्छी सीरीज है। उसके सजेशन के ऊपर मैंने सोचा कि एक बार कोशिश करते हैं, मन लगा के एक बार एक या दो एपिसोड तो कंप्लीट कर लेते हैं। तो मैंने उसके कहने पर दो एपिसोड इसके देख लिए। हाँ, उस दौरान मैं कह सकता हूं कि मेरा इंटरेस्ट इसके अंदर मतलब बना और मैंने इसके जो आठ आठ एपिसोड हैं इसको मैंने कंटिन्यू किया। और अब आते हैं इस सीरीज के अंदर क्या देखने को मिलने वाला है, यानी कि क्या इसके अंदर कहानी हमें देखने को मिलने वाली है। जो इस सीरीज की जो स्टोरी है वो हमें दिखाई गई कि 1960 के अंदर चीन में जो एक Cultural Revolution यानी कल्चर क्रांति आती है, तो उस दौरान जैसी जैसी चीजें हमारे सामने रखी गई या फिर चीन के अंदर उस टाइम के अंदर मिलिट्री प्रोजेक्ट चलाए जा रहे थे, उस मिलिट्री प्रोजेक्ट के अंदर क्या हो रहा था कि स्पेस के अंदर सिग्नल भेजे जा रहे थे। अब स्पेस में सिग्नल इसलिए भेज रहे थे कि शायद वहां पर कोई और प्रजाति रहती हो, यानी कि एलियन रहते हो, वो इस सिग्नल को शायद रिसीव कर लें और कोई मैसेज जो है वो भेज सकें। और ऐसा होता भी है, उन सिग्नल को एलियन जो है वो कैप्चर करते हैं और वहां पर वो कम्युनिकेट करते हैं लोगों से, मतलब इन धरती के लोगों से। अब वो एक तरीके से मैसेज ये भी भेज देते हैं कि भाई हम आ रहे हैं तुम्हारी धरती पे, और ये जो एलियन होते हैं इनका ग्रह खत्म हो चुका है, एक तरीके से ये एक लुप्त होती हुई प्रजाति है और अपने आप को बचाने के लिए, अपने लिए घर ढूंढने के लिए वो धरती की तरफ बढ़ने स्टार्ट हो जाते हैं। और वो लोगों को ये भी बता देते हैं कि भाई साहब हम आ तो रहे हैं लेकिन हम तुम्हारे साथ मिलके नहीं रहेंगे, हम तुम लोगों को मार देंगे और एक तरीके से तुम्हारी धरती के ऊपर कब्जा करके हमारा ही घर बनाकर हम वहां पर रहेंगे। और ये सब चीजें एक तरीके से आग की तरह फैल जाती है धरती के सभी लोगों में। अब वो क्या मतलब कहीं ना कहीं अपनी होने का एक सबूत पेश करते हैं धरती पे सभी लोगों को, भाई हम हैं और हम तुम्हारी तरफ आ रहे हैं, लगभग 400 सालों में तुम्हारे पास हम पहुंच जाएंगे। अब यहाँ पर दो गुट बन जाते हैं, जब जिन जैसे ये सब चीजें पता चलती हैं कि भाई एलियंस आ रहे हैं, तो एक गुट एक तरीके से इस तरीके मतलब जो एलियंस के लिए वफादार है या एलियंस को भगवान मानने लग गए हैं, भगवान इस कदर मानते हैं कि भाई वो सोचते हैं कि यार जो एक धरती है यहाँ पर जो लोग हैं वो भ्रष्ट हो चुके हैं, वो करप्ट हो चुके हैं, उनमें इंसानियत खत्म हो चुकी है, लोग एक दूसरे को मार रहे हैं। और कहीं ना कहीं वो चीजें दिखाई भी जाती हैं कि देखिए यहाँ पर एक क्रांति आती है, क्रांति पे बेकसूर लोगों को मार दिया जाता है, तो ये सब चीजें देखी जाती है। तो लोगों का मन काफी ज्यादा टूट चुका है और वो चाहते हैं कि भाई सब सत्यानाश हो जाए, ये धरती खत्म हो जाए, एक जो है नई प्रजाति यहाँ पर आके रहने लग जाए, शायद इंसानों को और अच्छा बनाना मतलब अच्छे जीना सिखा दे। तो ये एक गुट जो है वो इनकी पूजा करना स्टार्ट कर देता है। वहीं एक दूसरा गुट हमारे सामने निकल कर आता है, वो कहीं ना कहीं, ये कहीं ना कहीं क्या पूर्ण रूप से ये चाहते हैं कि एलियन इस धरती तक ना पहुंचे, उनकी कमजोरी क्या है, उनकी पावर क्या है, इसके लिए वो मिशन स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर फिर स्टार्ट होती है साइंटिफिक जंग, मतलब साइंटिस्ट या साइंस जिस तरीके से हमारे यहाँ पर यूज किया गया, फिजिक्स का भर भर के यूज किया गया इसके अंदर। कभी कभी तो मुझे लगा जब इस सीरीज को देख रहा था, मुझे लगा यार कहीं एक रियल में साइंटिस्ट को बिठाकर इस सीरीज की कहानी तो नहीं लिखी गई है ना, क्योंकि इतनी मतलब पूरे जोर शोर से फिजिक्स का यूज करना, साइंस का यूज करना, कई कई चीजें तो ऐसी थी यार सर के ऊपर से जा रही थी। अब इस सीरीज के बारे में भी दो विचार बन के निकल कर आए हमारे सामने। कुछ लोग इसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं और कुछ लोग इसको मतलब पसंद भी कर रहे हैं। क्रिटिसाइज करने वाले ये कह रहे हैं कि देखो भाई साहब, ये जो सीरीज है वो एक नोवेल के ऊपर आधारित है। ऑब्वियसली जब मैंने इसके बारे में पढ़ा तो एक नोवेल है, मुझे भी नहीं पता उसका नाम क्या है, तो मुझे मतलब पता चला कि नोवेल के ऊपर आधारित है। अब ये नोवेल के ऊपर आधारित है, लेकिन वो जिस तरीके की नोवेल है, जिसा उस नोवेल में क्रिएट किया गया है या फिर इंटरेस्ट जिस तरीके का उसमें बनता है, उस लेवल की सीरीज नहीं बनाई गई। अब मैंने तो नोवेल पढ़ी नहीं, तो मुझे क्या पता उस नोवेल में क्या लिखा गया। मैं तो अपने जिस तरीके का एक एक्सपीरियंस रहा है इस सीरीज को देखने का, वही मैं बता सकता हूँ। तो जैसे मैंने शुरुआत में कहा, भाई साहब मेरा इंटरेस्ट इसके अंदर नहीं बना था, फर्स्ट एपिसोड में इसको देख नहीं पाया था, इसका ट्रेलर देखने के बाद भी मेरा इंटरेस्ट इसके अंदर नहीं बना। हाँ, दोस्त ने कहा तब जाके मैंने इस सीरीज को देखना स्टार्ट किया, और फिर भी कोशिश करके इसके दो एपिसोड मैंने बहुत मुश्किल से देखे, तब जाके मेरा इंटरेस्ट इसमें बना। इसके आठ एपिसोड हैं, आठ एपिसोड में कुछ कुछ एपिसोड तो पूरे के पूरे कुछ कुछ एपिसोड तो ऐसे लग रहे थे अरे यार ये क्यों रखे गए, ना ही होते तो क्या ही फर्क पड़ जाता है इसके अंदर। मैं तो यार मेरा एक पर्सनल व्यू आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, शायद आप लोगों को ये सीरीज पसंद आ सकती है और मे बी जब इसका सेकंड सीजन आए तो ये और ज्यादा इंटरेस्टिंग हो सकती है। लेकिन फर्स्ट सीजन मुझे उतना इंटरेस्टिंग नहीं लगा यार, क्योंकि इसमें चीजें धीरे धीरे चल रही थी, बहुत ज्यादा स्लो चल रही थी, कुछ ऐसी चीजें थी जिनका ना होना ही मतलब ज्यादा बेटर रहता, लेकिन वो सब चीजें इसमें जबरदस्ती डाली गई, मुझे ऐसा फील हुआ। शायद आप लोगों को ऐसा फील नहीं हो सकता। हाँ, कईयों को ये जो साइंटिफिक जो चीजें हैं या फिर साइंस के ऊपर आधारित जो Movies या सीरीज होती है उनको पसंद आ सकती है, तो शायद आप लोगों को बहुत ज्यादा पसंद आए। तो मैं तो यार कहूंगा कि आप इसको वन टाइम कंसिडर कर लो। मेरी तरफ से तो मैं इसको five out of ten star देना चाहूंगा। हिंदी डबिंग की बात करूं तो काफी अच्छी हिंदी डबिंग मुझे लगी, क्योंकि इसमें इंग्लिश और हिंदी को आप मतलब कंपेयर कर सकते हैं ना, तो मुझे हिंदी डबिंग काफी बढ़िया लगी। इसके अलावा इसके अंदर न्यूड सीन भी है, तो भाई साहब बच्चों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है, जो साइंस के प्रेमी हैं उनके लिए तो बहुत बढ़िया चीज है ये। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। अगर आप लोगों ने ये सीरीज देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। हाँ, कुछ अपने सुझाव है बता सकते हैं कि भाई साहब इसमें ये अच्छा है, उसके ऊपर फोकस करो तो बढ़िया है, मैं उसके ऊपर भी फोकस करूंगा। हाँ, साइंटिफिक चीजें जो इसमें देखने को मिल रही थी वो भी मुझे बहुत अच्छा लगा। एक प्रोजेक्ट इसमें चलाया जाता है, वो मैं नहीं बताना चाहता क्योंकि आपको स्पॉइलर मिल जाएगा, वो मुझे काफी बढ़िया लगा। कुछ एक यार दोस्त की बलिदान थोड़ा बहुत आपको हिंट दे रहा हूँ, बस आगे रुक जा, यहीं रुक जाता हूँ, आगे नहीं बताएंगे क्योंकि फिर मुझे गालियां पड़ जाती हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।